हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं CG open school यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य open school बोर्ड कक्षा दसवीं के गृह विज्ञान यानी कि Home Science के सभी प्रश्नों के उत्तर एक से लेकर उन्नीस तक के संपूर्ण सॉल्यूशंस एक ही वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो आंसर कॉपी वो पूरी कंप्लीट हो जाएंगी Home Science सब्जेक्ट की, आपको दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी। तो यहाँ से आप पूरा आंसर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक हिंदी, English, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान यानी Social Science, Science इन सभी विषयों की अभी तक कॉपी कंप्लीट नहीं की है तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, जाइए और अपनी सभी विषयों की कॉपी कंप्लीट कीजिए, क्योंकि इस सारे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है वहाँ से आपको सभी विषयों के कंप्लीट सॉल्यूशंस की लिंक मिल जाएगी। तो अपनी कॉपी आप वहाँ से जाके फटाफट से कंप्लीट कर सकते हैं। तो यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सभी विषयों के आपको कंप्लीट आंसर्स इसी चैनल पर मिलने वाले हैं। तो अब आपको पूछा गया है वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले प्रश्न का उत्तर यहाँ पर क्या होगा, उपयुक्त सभी, क्योंकि विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई ये तीनों ऐसे विटामिन हैं जो वसा में कैसे होते हैं, घुलनशील होते हैं। तो क्या होगा आंसर, उपयुक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब यहाँ पर जो दूसरा है शुष्क ताप पर, यहाँ पर मतलब तपा उबालना जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें उबालने के लिए बहुत ज़्यादा ताप की आवश्यकता होगी।
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो पाँच सेकंड्स में डाउटनट के साथ करो इन्हें आउट। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी का हो, सीबीएसई, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट बोर्ड्स का हो, यहाँ तक कि कक्षा छः से बारहवीं, आईआईटी, जेई और नीट का सवाल हो, सभी सवालों के वीडियो सॉल्यूशन बस पाँच सेकंड्स में आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी English और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
उत्तर है। और जो डेनिम कपड़ा है वो कैसा होता है, भारी वजनदार होता है, आप उसको छूकर देख सकते हैं। जो डेनिम के जीन्स वगैरह होते हैं कपड़े या तो भारी वजन के होते हैं और मोटे भी होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है। अब अगला है संवातन यानी जो वर्टिलेशंस है इसे स्वच्छ वायु के संचरण के लिए आपने देखा होगा अभी वर्तमान में भी इसका बहुत प्रयोग किया जा रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका, स्वच्छ वायु के संचरण के लिए। चलिए खंड अ कंप्लीट हो गया, खंड ब देख लेते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। खंड ब में आपको रिक्त स्थान पूछे गए। सबसे पहले यहाँ पर संसाधन के प्रकार पूछे गए, तो संसाधन तीन प्रकार के हो जाते हैं, मानव निर्मित, प्राकृतिक और जो यहाँ पर दोनों में से मिलकर बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा, तीन। अब दूसरा है आपको पूछा गया है निषेचित अंडे को क्या कहते हैं, तो यहाँ पर जो है और जायगोट इसको कहा जाता है। तीसरा प्रश्न का उत्तर जो है मुझे कंफर्म नहीं है, इसलिए यहाँ पर मैं आपको करेक्ट नहीं बता रही, पर जैसे ही मुझे इसका आंसर मिलता है तो मैं आपको जल्द से जल्द बता दूंगी। और यदि आपको पता है तो आंसर कमेंट जरूर करें।
तो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है ये उन्नीस सौ छियासी में लागू किया गया। अब ये पांचवा है यहाँ पर, आपका इसका करेक्ट उत्तर क्या होगा? विटामिन सी, ये आपके करेक्ट आंसर है। खंड स की ओर बढ़ते हैं, सत्य और असत्य को आपको यहाँ पर लिख लेना है। तो सबसे पहला आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? असत्य है, इनकरेक्ट है। दूसरा आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? इसी प्रकार से सत्य है। और तीसरा भी आपको यहाँ पर क्या लिखना है? सत्य। आगे बढ़ते हैं, चौथा आपका उत्तर क्या होगा यहाँ पर? असत्य हो जाएगा। और पांचवा क्या हो जाएगा? सत्य। तो इस प्रकार से आपको सत्य सत्य भी लिख लेना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक दो, यहाँ पर आपको प्रमुख घटक पूछे गए हैं। तो आहार, पोषण, संसाधन प्रबंधन और मानव विकास, ये कुछ प्रमुख घटक है जो आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से प्रश्न क्रमांक तीन का उत्तर देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन है, आपको यहाँ पर जो है बताया गया है, तो इसका सबसे पहले आपको लिखना है ऊर्जा संतुलन और स्वस्थ वजन प्राप्त करना इसका मुख्य होगा। फिर फलों और सब्जियों, फलीय अनुदार कली का सेवन बढ़ाना, सामान्य चीनी का सेवन सीमित करना, ये सारे आपको फोर पॉइंट्स में दिए गए, आप इनको अलग अलग पॉइंट्स में लिख सकते हैं। इसके बाद आपको स्वस्थ रहने के दो उपाय पूछे हैं बहुत आसान से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें आप जो पॉइंट लिखना चाहे वो भी लिख सकते हैं, इसको आप दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, जैसे कि लिफ्ट का प्रयोग कम करें, धूप में कुछ समय बिताएं, पर्याप्त नींद ले, संतुलित डाइट ले, या फिर आप इसको यदि और कम इसमें लिखना चाहते हैं तो सबसे अच्छे दो नियम, सुबह जल्दी उठे, सुबह जल्दी उठने के बहुत सारे फायदे, नाश्ता करना ना भूले, स्वस्थ रहने के लिए अच्छी आदतों में शामिल है समय पर नाश्ता करना। और ये आप इनमें से कोई भी दो चीज़ों को अच्छे से लिख सकते हैं, जो नियम बहुत अच्छे से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न क्रमांक पाँच देख लेते हैं। यहाँ पर आपको जो विधि है वो पूछी गई है। तो सबसे पहली स्पोजिंग, यानी कि आपको जो दाग है उसको निकालने के लिए दो विधियाँ कौन कौन सी होंगी। तो स्पोजिंग यानी सोखना, और तो आप इनके सिर्फ नाम लिख लीजिए, इतना आपको नहीं लिखना है क्योंकि कम अंक में पूछा है। तो सबसे पहले विधि आप लिख लेंगे क्या, स्पॉन्जिंग यानी कि सोखना, और दूसरी क्या लिख लोगे, डुबो कर रखना यानी डिपिंग, यानी अंदर गहराई में जो पानी को कपड़े, उनके कपड़े जैसे उनको रख देते हैं, डिपिंग कहलाता है, तो डुबो कर रखना है। दो विधियाँ लिख लीजिए, बस नाम लिखिए केवल इनके, हो जाएगा। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है आपको क्वेश्चन नंबर छः पूछा गया है, कोई जो संसाधन है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो कोई भी वस्तु जिसको हम दैनिक कार्यों में इस्तेमाल करते हैं और जिसके द्वारा हम अपने कार्यों को आसानी से करते हैं उसे क्या कहते हैं, संसाधन। संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? संसाधन यहाँ पर तीन प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक संसाधन, मानव संसाधन और मानव निर्मित संसाधन। ये इस प्रकार के होते हैं, आपको लिख लेना, आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है। और यहाँ पर जो पूछा गया संसाधन, इसकी परिभाषा भी लिख सकते हैं, जैसे कि एक संसाधन एक स्रोत या आपूर्ति है जिससे एक लाभ उत्पन्न होता है, जिसकी कुछ उपयोगिता होती है। संसाधन प्राकृतिक और मानव निर्मित हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं। संसाधन को मोटे तौर पर उनकी उपलब्धता पर वर्गीकृत किया जा सकता है, उन्हें अक्षय और गैर नवीनीकरणीय संसाधनों में भी वर्गीकृत किया जा सकता है। इनमें इनके उदाहरण भी देख सकते हैं आप, हवा, पानी, प्राकृतिक, पवन, गैस ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ये सारे उदाहरण यहाँ पर सम्मिलित हैं। तो ये आपको लिख लेना है। चलिए अगला प्रश्न का उत्तर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक सात की ओर बढ़ते हैं। गर्भावस्था के आपको यहाँ पर लक्षण पूछे गए हैं, तो कोई भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं, जैसे सामान्य रूप से शरीर फूल जाना, चेहरा फूल जाना, बुखार, और यहाँ पर जो आपको दिए गए धड़कन तेज होना, आराम के दौरान भी थकावट होना, ये सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न का उत्तर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ है, भोजन संरक्षण का महत्व बताइए। तो जो भोजन संरक्षण है बहुत आवश्यक है, जैसा कि यदि आपको बहुत ज़्यादा भूख लगती है और यदि आपको खाना ना मिले तब आप भोजन की कमी महसूस होती है। तो इसी प्रकार से आपको जितनी भूख हो आपको उतना ही खाना लेना चाहिए, ज़्यादा अपने खाने का जो है वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो ये संरक्षण की आपको क्यों महत्व होना चाहिए, पूरा कारण दिया गया। सबसे पहले लिखेंगे संरक्षण अतिरिक्त उत्पादन की व्यवस्था करता है, यानी कि यदि आप उसको संरक्षित करोगे तो और लोगों के खाने के काम वो आ सकता है। तो ये आप लिख सकते हैं, इसमें पॉइंट वाइज यदि लिखना चाहे तो इसमें ये भी वर्णन कर सकते हैं। इसके आधार पर आपको पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और इसके साथ ही जैसे आप संरक्षण से हमारे भोजन में क्या आती है, विविधता आती है, ये भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पर पॉइंट वाइज इनको लिख लीजिए यदि कम अंक में है तो। और संरक्षित भोजन को उन स्थानों पर भेजना जहाँ उन्हें उगाया नहीं जाता है, जैसे कि कुछ क्षेत्र में है जहाँ पर ये चीज़ें कम मिलती है जिन्हें हम खाते हैं, तो वहाँ पर आप भेज सकते हैं आसानी से। इनके सिर्फ मेन मेन पॉइंट भी लिख लेंगे तो भी आपको कंप्लीट नंबर मिलने वाले हैं, इसलिए इनके मेन मेन पॉइंट लिख लीजिए। अब जो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले प्रश्न, प्रश्न क्रमांक नौ, कारक लिखना है आपको जो विकास को प्रभावित करते हैं। तो देख लेते हैं कौन कौन से कारक हैं। तो सबसे पहले है अनुवांशिकता, तो जिनके माध्यम से माता पिता की शारीरिक विशेषताएं उनके बच्चों में पहुंचना अनुवांशिकता कहलाता है। पर्यावरण, पर्यावरण बच्चों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर लिंग, एक्सरसाइज और हेल्थ, हार्मोन, पोषण, पारिवारिक प्रभाव और भौगोलिक प्रभाव, ये सारे हैं जो विकास को प्रभावित कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक दस, नैतिकता और मूल्य। इसका अर्थ आपको बताना है। तो नैतिकता का अर्थ क्या होता है? मनुष्य को मनुष्य बनाने में मदद करती है नैतिकता। नैतिकता वास्तव में वह एक सुस्थापित विचारधारा है जो मनुष्य को सत्कर्म की शिक्षा देती है और हमेशा अच्छे कर्म करने को प्रेरित करती है और तथा उन मूल्य को प्रदान करती है जिनसे व्यक्ति निरंतर अच्छे कर्म करते हुए आगे बढ़ता है और अपने कार्य करता है। ये दोनों रखना है। ये मूल्य यानी उस मूल्य है जो व्यक्ति को निरंतर कर्म करने के लिए प्रदान करता है। तो ये निरंतर नैतिकता और मूल्य आपको लिख लेना है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देखते हैं। अगले प्रश्न में आपको पूछा है श्रम क्या है? तो किसी वस्तु, अर्थ, धन अथवा उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किए गए प्रयत्न का नाम क्या है? श्रम। श्रम की गरिमा कैसे होती है? आप इसका उद्देश्य इसको लिख सकते हैं। श्रम अपने आप में ही एक लक्ष्य है। श्रम करके चित्त कैसा होता है? प्रसन्न होता है, इसकी गरिमा होती है। देह हमेशा आपकी जो शरीर है वो भी तंदुरुस्त रहता है। श्रम करना अति आवश्यक है, बहुत अच्छी बात होती है। चलिए अगला प्रश्न उत्तर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह है, उपभोक्ता के अधिकार क्या है, यहाँ पर आपको लिखना है। तो एक उपभोक्ता के तौर पे आपका अधिकार है कि आप किसी भी उत्पाद अथवा कंपनी से जुड़े सभी नियम और शर्तों के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। एक उपभोक्ता के तौर पर आपका अधिकार, यहाँ पर जो भी आपको दी गई है आपको जानकारी लिख लेना। तो जो उपभोक्ता के बारे में वो अब अधिकार कौन कौन से हो जाएंगे, तो भारत में उपभोक्ता अधिकार कुछ इस प्रकार से हो जाएंगे, जैसे कि सुरक्षा का अधिकार। यहाँ पर इसका क्या अर्थ है कि माल और सेवाओं के विपणन के खिलाफ आपको सुरक्षा का अधिकार प्राप्त है जो जीवन और संपत्ति के लिए खतरनाक है।
सूचना का अधिकार यानी आप जो प्रोडक्ट है उसके बारे में सब कुछ जान सकते हैं। चुनने का अधिकार यानी आपको जो प्रोडक्ट इसमें से चूज़ करना है, जिस आधार पर आप चाहते हैं वो आप चूज़ कर सकते हैं। सुने जाने का अधिकार यहाँ पर है, निवारण का अधिकार और उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, ये सारे आपको अधिकार यहाँ पर नाम लिख लेना है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। आगे क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगले प्रश्न में आपको मानकीकृत चिन्ह क्या होते हैं और किन्हीं दो चिन्हों का आपको नाम भी लिखना है। तो ये क्या होते हैं, कृषिजन्य पदार्थों की गुणवत्ता के प्रमाणीकरण के लिए एगमार्क का निशान बनाया गया है। इस निशान से क्या करता चलता है कि वस्तु की गुणवत्ता की सरकार द्वारा प्रायोजित किसी संस्था ने जांच कर ली है और खाद्य पदार्थों की पैकिंग के लिए सुरक्षित सामग्री से इसे पैक किया गया है। ये आप यहाँ पर संरक्षण में देख सकते हैं मानकीकरण के लिए। आप कुछ प्रमुख चिन्हों के नाम देखते हैं। भारत में प्रमुख मानकीकरण चिन्ह या प्रमाणीकरण चिन्ह है जिन्हें जो मान्यता प्राप्त है वो कौन कौन से हैं? तो आईएसआई चिन्ह यानी कि भारतीय मानक ब्यूरो का पिछला नाम भारत में औद्योगिक उत्पादों के लिए एक प्रमाणीकरण या मानकीकरण चिन्ह है। अब एफपीओ चिन्ह ये प्रमुख होता है, आप इनमें से कोई भी दो लिख सकते हैं। अलग अलग जो उत्पाद है उनके लिए अलग अलग यहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं। तो गैर प्रदूषणकारी वाहन चिन्ह हो जाएगा, बी आई एस हॉलमार्क भी आ जाएगा, इंडिया ऑर्गेनिक चिन्ह आ जाएगा जो कृषि में ऑर्गेनिक्स के लिए, इको मार्क यानी जो इन चीज़ें हैं मिट्टी संबंधित उनके लिए, शाकाहारी हरा बिंदु और मांसाहारी के लिए भूरा बिंदु। तो ये आपको लिख लेना होता। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जल प्रदूषण के प्रमुख तीन स्रोतों के आपको यहाँ पर नाम पूछे। तो सबसे पहले आप इसको वर्णन लिख सकते हैं, जल प्रदूषण स्रोत किस प्रकार से होते हैं। तो जैसे कि जो प्रदूषित जल से उत्पन्न होने वाले रोगों और अनेकों अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का मुख्य स्रोत जल प्रदूषण ही है। खेतों से बहकर आए पानी से आने वाले तलछट और अनुपचारित या आंशिक रूप से उपचारित सीवेज का निष्कासन और औद्योगिक कचरा, ठोस कचरा या धूल का निष्कासन जल स्रोतों के अंदर या उनके आसपास करना गंभीर रूप से जल प्रदूषण का कारण है। पानी की पारदर्शिता इस गंदगी के कारण कम हो जाती है, जिससे पानी के अंदर प्रकाश की किरणों का पहुंचना बहुत कम हो जाता है और फलस्वरूप जलीय पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में भी कमी आ जाती है। अब इसके स्रोत जान लेते हैं, तीन प्रमुख पूछे गए हैं। तो कीटनाशकों और अकार्बनिक रसायनों के कारण भी प्रदूषण फैलता है। जैसे कि पहला यदि बात करें तो खेती में प्रयोग किए जाने वाले कीटनाशक डीडीटी, अन्य पदार्थों के उपयोग आदि से जल निकाय प्रदूषित होते हैं। जलीय जीव पानी से उन कीटनाशकों को लेकर उन कीटनाशकों से प्रभावित होकर खाद्य श्रृंखला से जुड़ जाते हैं और बाद में ये सब कुछ जो है अंतिम छोर तक प्रदूषण पहुंच जाता है। इसी प्रकार से दूसरा स्रोत है और ये इसी प्रकार से तीसरा। अब दूसरे में आप जैसे धातु है यहाँ पर देख सकते हैं, सीसा, जिंक, तांबा, पारा ये फैक्ट्री से निकले औद्योगिक जल में मिले रहते हैं, जिसका प्रतिकूल यानी विपरीत प्रभाव मनुष्य पशु पर पड़ता है। और जैसे कि कुछ राज्य यहाँ पर भी आर्सेनिक प्रदूषण पाया गया है, बंगाल, उड़ीसा, बिहार, पश्चिम उत्तर प्रदेश इस जगह पे मिलता है। इसके कारण चर्म रोग भी हो सकते हैं। तो ये बहुत सारे नुकसान हैं आपको यहाँ पर दिए। जल संकाय का प्रदूषण मरकरी से होने पर मनुष्य में मिनीमाटा रोग हो जाता है, इसमें ड्रॉप्सी रोग भी होता है, जिसके के कारण डिस्प्लेक्सिया हो जाता है और कैडमियम का जहर इताई इताई रोग का कारण होता है। ये आपको लिख लेना। तो ये तीनों मुख्य कारण इस प्रकार से हो जाएंगे। चलिए आगे देख लेते हैं।
अगले प्रश्न में समय नियोजन के आपको फायदे पूछे गए, प्रश्न क्रमांक पंद्रह में। तो समय नियोजन के बहुत सारे फायदे हैं। तो जैसे कि यदि आप अच्छी तरह से समय नियोजन करते हैं तो पहला पॉइंट इसको दे सकते हैं। तो जो समय का नियोजन करने से आप अपने काम समय पर कर सकते हैं, सबसे बहुत अच्छा लाभ हुआ है। दूसरा हो सकता है समय पर काम होने से आपको समय का अभाव महसूस नहीं होगा, ये बहुत अच्छा है। और समय नियोजन करने से आप अपने खाली समय का प्रयोग दूसरे नए काम सीखने के लिए कर सकते हैं, ये आप इसका तीसरा पॉइंट लिख सकते हैं। और आप आप अपना मनोरंजन भी कर सकते हैं, यानी कि जो खाली समय है उसके द्वारा। तो ये कुछ प्रमुख फायदे आप इसको पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो प्रश्न क्रमांक सोलह आपको पूछा गया है कार्बोहाइड्रेट के स्रोत और कार्बोहाइड्रेट के कार्य बताना है। तो स्रोत यानी कि जहाँ से आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है, जिसको खाने से, जिसको सेवन करने से आपको कार्बोहाइड्रेट की प्रचुर मात्रा मिलती है। तो वेतसार, चावल, गेहूँ, मक्का, साबूदाना आदि अनाजों, सभी बेकरी उत्पादनों, दाल, टमाटर, साबूदाना, रतालू और सूखे मेवों से आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है। और दूसरा उत्पादन जैसे चीनी जिनमें मीठा हो तो गन्ने, गुड़, शहद, जेली, सूखे मेवे, मिठाई और अंगूर आदि ताज़े फलों में मिल जाता है। आपको इतने सारे कार्बोहाइड्रेट के स्रोत हो गए। अब आपने कार्बोहाइड्रेट ग्रहण कर लिया तो इसके कार्य क्या प्रमुख हो सकते हैं, तो चलिए इसके कार्य देख लेते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख कार्य क्या हो सकते हैं? कार्बोहाइड्रेट जो है जीवों की एक संरचनात्मक इकाई के रूप में कार्य करता है। यह प्रत्येक जीव और पौधों के बेहद जरूरी पोषक तत्व है। इसके महत्वपूर्ण कार्यों में निम्न को शामिल किया जा सकता है, जैसे कि लिपिड चयापचय के लिए आवश्यक है, कार्य प्रमुख हो जाएगा। दीर्घकालिक खाद्य भंडारण अणु यानी एटीपी या ऊर्जा उत्पाद के रूप में कार्य करता है। प्रोटीन संरक्षण में अहम भूमिका निभाता है। कार्बोहाइड्रेट यकृत द्वारा फैटी एसिड और ट्राइग्लिसराइड्स में परिवर्तित हो सकते हैं, जो कि स्वास्थ्य के लिए क्या है, आवश्यक है। कोशिकाओं, ऊतकों और अंगों को आकार प्रदान करने का कार्य करता है। राइबोज और डीऑक्सीराइबोज के रूप में आरएनए और डीएनए के संरचनात्मक इकाई के रूप में अनुवांशिकी लक्षणों को रखता है। और मस्तिष्क की उच्च ऊर्जा आवश्यकता के लिए प्राथमिक ईंधन स्रोत के रूप में कार्य करते हैं। आपको प्रमुख कार्बोहाइड्रेट के कार्य लिख लेना है। चलिए इसी प्रकार से अगले प्रश्न का उत्तर भी देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक सत्रह देख लेते हैं। यहाँ पर आपको जो कारक पूछे गए हैं प्रभावित करने वाले, तो ये देख लेते हैं। तो परिचय गर्भकालीन अवस्था में शिशु माँ के गर्भ में सर्वाधिक सुरक्षित होता है, तथापि कुछ परिवेशी कारक उससे प्रभावित भी करते हैं, जिसके फलस्वरूप बालक का या बालिका का गर्भकालीन विकास दोषपूर्ण हो सकता है। तो ये कुछ कारण हैं, जैसे कि पोषण, पोषण यदि ठीक रूप से नहीं दिया जाए तो यहाँ पर हो सकता है। टेराटोजेन्स हो सकते हैं, दवाएं, नशीली दवाएं, मादक द्रव्य, शराब, ये बहुत बुरा असर डालते हैं। सिगरेट का प्रयोग और हार्मोन्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर प्रभावशील होती हैं। अब इसमें आप और डिटेलिंग लिख सकते हैं, जैसे कि पोषण में तो अपर्याप्त आहार माता के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है, जिससे माँ और गर्भस्थ शिशु में विकार और रोग हो सकते हैं, जो भ्रूण के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो सकते हैं। इसके कारण जन्म के समय शिशु का वजन कम हो सकता है, जिससे संक्रमण के प्रति प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और शिशु को जुकाम, निमोनिया, सर्दी जो संबंधी स्वास्थ्य संबंधी रोग है ये उत्पन्न हो सकते हैं। यदि गर्भावस्था में माँ का आहार बहुत ही अपर्याप्त हो तो बच्चे के शारीरिक और मानसिक विकास पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है।
यदि माताएँ अत्यधिक धूम्रपान और मदिरापान करती है, उनके बच्चों के जन्म के समय वजन कम होता है। वे प्रारंभिक कुछ महीनों में कम क्रियाशील भी होते हैं। मदिरापान के कारण शिशु की आँख, कान, हृदय में विकार हो सकते हैं और सिर असाधारण रूप से छोटा भी हो सकता है। जो तीन पारिवारिक परिवेशिक कारण जन्म पूर्व विकास को प्रभावित करते हैं, वे है माता का स्वास्थ्य, उनका पौष्टिक स्तर और उनकी भावनात्मक स्थिति। तो किस प्रकार के भाव उनके अंदर है वो भी। गर्भावस्था के दौरान माता का तनाव रहित और प्रसन्नचित रहना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि संवेदनात्मक तनाव से माँ के रक्त में हार्मोन और रासायनिक पदार्थ निर्मुक्त होते हैं, जो कि गर्भ के रक्त प्रवाह में चले जाते हैं। यह उसके लिए हानिकारक होते हैं। तो इस प्रकार से ये आपको लिख लेना है। चलिए अगला प्रश्न उत्तर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक अठारह देख लेते हैं। आपको दागों के हटाने की पद्धति वो पूछी गई है। तो देखिए, पहला आपको यहाँ पर पूछा गया है चाय का दाग। तो चाय के दाग के लिए सफ़ेद सूती कपड़े या रंगीन सूती कपड़े पर हो तो इस प्रकार से साफ करने की विधि होगी। यानी कि दागों को हटाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको बोरेक्स पाउडर जैसे एल्केलाइन अभिकर्मक का प्रयोग करें, और क्योंकि प्रकृति में कैसे होते हैं, अम्लीय होते हैं, तो पानी और बोरेक्स दो कप और छोटा चम्मच यहाँ पर मिश्रण में डुबोकर आप रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको जो पुरा ज़्यादा पुराने दाग है उनके लिए भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। ज़्यादा देर तक आपको दाग वाले को मग या पेन के ऊपर रखकर उसके ऊपर गर्म पानी डालना है। दूसरा है हीना या मेहंदी। यदि मेहंदी के दाग हो तो आधे घंटे के लिए गुनगुने दूध में डुबोकर रख दें और सफ़ेद सूती कपड़ों में जो यहाँ पर प्रक्रिया है वो अपना है। पुराना हो तो यहाँ पर आपको यही प्रक्रिया दो से तीन बार करना है। इस प्रकार से हो जाएगा। तो ये चार्ट आप बना सकते हैं जो आपको क्वेश्चन नंबर अठारह में दिया गया है, और भी अथवा भी है इसका क्वेश्चन नंबर अठारह का, तो वो भी लिख सकते हैं। जैसे रक्त का आपको दाग पूछा है तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको लिख लेना है, ताप से आपको बचाना है। और भी आपको मक्खन वगैरह के दाग पूछे गए हैं, दो घी तेल के हैं, तो ये आप इसमें अथवा का भी है, नेल पॉलिश का भी पूछा है तो ये भी उत्तर इसमें लिख सकते हैं। तो अथवा में से कोई भी एक करे जो आपको दो अच्छे लग रहे हो वो क्वेश्चंस इसमें कंप्लीट कर ले। चलिए आगे देख लेते हैं किस प्रकार से आपको अगला प्रश्न पूछा गया है। तो प्राथमिक चिकित्सा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का उत्तर है। प्राथमिक चिकित्सा क्या होती है और इसके दो नियम भी लिखना। तो तो इसका उत्तर हो जाएगा, किसी रोग के होने या चोट लगने पर किसी अप्रशिक्षित प्रशिक्षित व्यक्ति द्वारा जो सीमित उपचार किया जाता है उसे क्या कहते हैं, प्राथमिक चिकित्सा यानी फर्स्ट एड कहते हैं। इसका उद्देश्य क्या होता है, कम से कम साधनों में इतनी व्यवस्था करना कि चोटग्रस्त व्यक्ति को सम्यक इलाज कराने की स्थिति में लाने में लगने वाले समय में कम से कम नुकसान हो। अतः प्राथमिक चिकित्सा प्रशिक्षित या अप्रशिक्षित व्यक्तियों द्वारा कम से कम साधनों में किया गया सरल उपचार है। कभी-कभी यह क्या होता है, जीवन रक्षक यानी जान भी बच जाती है इससे, तो बहुत अच्छा है प्राथमिक चिकित्सा, इसको ध्यान से किए जाना बहुत आवश्यक है। इसके नियम देख लेते हैं, क्या नियम इसके अंतर्गत आते हैं। तो उपचार कौन से नियम, सबसे पहले यदि रक्त स्राव होता हो तो बंद करने का उपाय करें, उस जगह को बांधे या अच्छे से खुली हवा में वहाँ पर ले जाएं। गर्दन, छाती और कमर कपड़े ढीले करके उनको हवा दे, खूब हवा, जिससे वो श्वास अच्छे तरीके से ले सकें। रोगी को पीठ के बल लिटाकर सिर नीचा एक तरफ करें। रोगी को अच्छी तरह कोट या कंबल से ढके तथा पैर में गर्म पानी की बोतल से सेक करें। ये कुछ नियम हैं जो आपको इसमें लिख लेना है।
तो ये इस प्रकार से पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन Home Science यानी गृह विज्ञान का आज के इस वीडियो में हमने देखा, प्रश्न क्रमांक एक से लेकर प्रश्न क्रमांक उन्नीस तक का पूरा कंप्लीट आपको एक ही वीडियो मिल गया। आपका जो यहाँ पर है आंसर कॉपी पूरी कंप्लीट हो जाएंगी। और यदि आपने हिंदी, इंग्लिश, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान विषयों के प्रश्नों के उत्तर नहीं लिखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है पूरे के पूरे कंप्लीट सॉल्यूशन से एक से लेकर लास्ट क्वेश्चन तक के सभी विषयों के जितने भी यहाँ पर हैं, तो आपको पूरे कंप्लीट सॉल्यूशन एक ही चैनल पे मिल रहा है। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें चैनल को भी और वीडियो को भी। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.